नमो नमः मित्रों, स्वागत है आप सबका आपके अपने चैनल HpSanskrit में। जैसा कि आप सब स्क्रीन पर देख रहे हैं, आज मैं आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ। मूल रूप से यह Himachal Pradesh staff selection commission board द्वारा, hamirpur द्वारा यह अधिसूचना जारी की गई है। यह सूचना मूल रूप से एक तो पोस्ट कोड 813 के लिए है, सबसे पहले मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसके अलावा अन्य पोस्ट के लिए भी है। तो सबसे पहले आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह जो सूचना है मूल रूप से इन तीन लोगों के लिए है जिनके एप्लीकेशन नंबर सामने लिखे हैं और कैंडिडेट्स के नाम भी हैं, अर्चना गुप्ता, ज्योति और विनय, इनके लिए है। जिसमें यह कहा गया है कि इन्होंने, अ, जो अपना फॉर्म भरा है उसमें कुछ पूर्ण रूप से उसे भर नहीं पाए हैं, तो इसके लिए उनको सात दिनों के अंदर अंदर उन्हें अपने फॉर्म जो हैं फिर से रिकलेक्ट करने पड़ेंगे। अर्थात उनको हिमाचल प्रदेश से जो इनका पहले इन्होंने प्लस टू पास की है, इन्होंने डिग्री की है, जो भी इनके पास अपनी, अ, योग्यता इत्यादि जो भी है वह अपनी सात दिनों के अंतर्गत, अ, स्टाफ सिलेक्शन बोर्ड की साइट पर जमा करवाएँ या फिर वहाँ आके खुद करवाएँ। इसके अलावा और कोड के लिए भी है जिन्हें मैं आपको दिखा रहा हूँ। पहले आपने पोस्ट कोड सा-, आठ सौ तेरह के लिए पढ़ा था और अब पोस्ट कोड सात सौ इक्यासी, सात सौ इक्यासी के लिए है। इसमें भी यही बताया गया है। यह फॉर्म मूल रूप से दो तीन दो मार्च दो हज़ार बीस को भरा गया था। तो इसमें भी यह जो पोस्ट कोड सात सौ इक्यासी है यह असिस्टेंट प्रोग्रामर के लिए है। तो इन्होंने भी अपने फॉर्म भरे थे, तो उसमें भी उनकी पूर्ण रूप से जानकारी ना होने के कारण इनके फॉर्म को अभी तक रोका गया है। तो आप इनके देख रहे हैं, इनकी संख्या जो है तेरह है। तो मेरा इन सब से फिर से अनुरोध रहेगा, आप भी अपने जो आपके पासिंग मेरिट, अ, मैट्रिक की आपकी जो सर्टिफिकेट है, प्लस टू का है इत्यादि, आपने जो अपने, अ, जितनी भी आपने एजुकेशन प्राप्त की है और साथ में हिमाचली बोनाफाइड के साथ आपने हिमाचली जो आपका बोनाफाइड इत्यादि सर्टिफिकेट है उसको उसको साथ में अटैच करके सात दिन के अंतर्गत आप इस साइट के ऊपर आप इनको फिर से, अ, आप यहाँ पे शेयर करें। ये यहाँ की मूल रूप से जानकारी है। इसके एक अन्य नोटिफिकेशन जो कि पोस्ट कोड 808 के लिए है, मार्केटिंग असिस्टेंट के लिए है, इसके अंतर्गत भी यही इन्होंने बताया है। मूल रूप से यह फॉर्म भी अठारह छः दो हज़ार बीस को भरे गए थे। तो इसके अंतर्गत भी यह पांच लोग हैं जिनके जैसे बबीता ठाकुर है, रेणुका के विषय रेणुका जी हैं, मीना हैं, मीनू हैं और अश्विनी भट्ट हैं, रविंद्र कुमार यादव हैं। इनके लिए भी यह सूचना है कि वह भी अपन, उनका फॉर्म भी अभी तक पूर्ण, पूर्ण रूप से भरा नहीं है। तो उनके लिए भी यह सूचना है कि सात दिनों के अंतर्गत वह भी अपने हिमाचल का बोनोफिट, बोनोफाइड है और प्लस टू की मार्कशीट है, टेंथ की मार्कशीट है इत्यादि जो आपके जो आपने विषय से आपने अध्ययन किया है उस रूप में सभी अपने प्रमाण पत्रों को, अ, इस साइट के ऊपर सात दिनों के अंतर्गत पहुंचाएं, नहीं तो आपके फॉर्म भी रद्द कर दिए जाएंगे। तो अलावा 813 से संबंधित कुछ लोगों के, अ, जो है फॉर्म रिजेक्ट हुए हैं ड्यू टू उन्होंने अपनी फ़ीस जमा नहीं करवाई है, तो उनकी लिस्ट भी मैं आपको दिखा रहा हूँ।
ये जो आप, आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, यह रिजेक्ट रिजेक्शन लिस्ट है जो कि post कोड 813 के लिए shastri पोस्ट पोस्ट से संबंधित। इन लोगों ने अपनी फ़ीस पूर्ण रूप से जमा नहीं करवाई है, जिसके कारण इन सब के फॉर्म जो है रिजेक्ट कर दिए गए हैं। तो दोस्तों, जिसका इसमें नाम है वो यहाँ पर देख सकता है और इसके अलावा कोई आगामी कार्रवाई जितनी भी HPSSB की तरफ से बताई जाएगी उसको मैं नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको निश्चित रूप से बताऊँगा। पहले आप यहाँ पर इस सूची को आराम से देख सकते हैं कि किस किस का नाम यहाँ पर आया है। हालांकि अभी तक परीक्षा के विषय में अभी तक केस चला है तो उसके विषय में अभी तक परीक्षा की तिथि के बारे में कोई अभी तक जानकारी प्राप्त नहीं हुई है, परंतु जिन लोगों के यहाँ पे नाम आए हैं वो ये सुनिश्चित कर लें कि उनका कारण किस कारण से आपका मतलब यहाँ पर नाम किस कारण से यहाँ पर आया है, क्योंकि यहाँ पे जो ऊपर इन्होंने मूल रूप से इसका कारण लिखा है तो इसका मूल कारण आपकी फ़ीस सबमिट ना होने के कारण लिखा गया है। आप देख सकते हैं सभी। अगर किसी बंधु का यहाँ पर नाम है तो वह कार्यालय पर फ़ोन करके भी पता कर सकता है कि किस कारण से, और अगर आपने फ़ीस जमा करवा दी है तो आपके पास एक ट्रांजैक्शन आईडी होगी, उसको आप बता करके प्रूफ के साथ बता करके आपका नाम यहाँ से हट भी सकता है। तो अभी तक चिंता ना करें और आप अपना जो आपने फ़ीस भरी है उसका ट्रांजैक्शन आईडी आप याद रखें, उसको निकाल लें और आप HPSSB के ऑफिस में फ़ोन करके या फिर ख़ुद जा कर के वहाँ बात कर सकते हैं। यह आपके सामने पूरी स्क्रीन पे मैं आपको दिखा रहा हूँ किस किस का यहाँ पे कैंसिल हुआ है फ़ीस के कारण, आप देख सकते हैं सभी। संख्या बहुत बड़ी है, shastri से संबंधित कुल एक सौ सत्तानवे लोगों के कैंसिल किए थे, तो ये उनकी सूची थी। तो दोस्तों आज के इस भाग में इतना ही, आ, मिलते हैं अगले भाग में, तब तक के लिए नमो नमः।